नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है exampathfinder में, जहां हम आपके लिए government jobs, competitive exams, admission और वैकेंसी से रिलेटेड लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन और अलर्ट्स लेकर आते हैं। इसके लिए आप हमारे प्लेटफॉर्म alert.exampathfinder.com पे विजिट कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो हमारा ऐप जो है E P F alert app, उसको भी प्ले स्टोर से ईजिली इंस्टॉल कर सकते हैं। तो दोस्तों, general reserve engineer force के द्वारा एप्लीकेशन निकाली गई है इन सभी पोस्ट के लिए, जो है radio mechanic, operator communication, driver mechanical transport, vehicle mechanic, M S W driller, M S W mason, M S W painter, M S W mess waiter और ऑपरेटर कम्युनिकेशन। ये सभी पोस्ट डायरेक्ट रिक्रूटमेंट के माध्यम से भरी जाएंगी और जो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी जारी की गई वो काफ़ी अच्छी है, वो है 776। तो ये काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है दोस्तों कि सारी वैकेंसीज़, काफ़ी सारी वैकेंसीज एक साथ जारी की गई हैं। और जो एप्लीकेशन की स्टार्टिंग डेट है वो है 2 जनवरी 2023। तो इसकी एप्लीकेशन कल से स्टार्ट हो चुकी है, यानी कि 2 जनवरी 2023 से। जो लास्ट डेट अप्लाई करने की वो है 15 फरवरी 2023 और 2 मार्च 2023। तो मैं आपको इसकी जानकारी दूंगी कि लास्ट डेट, दो लास्ट डेट है यहाँ पे। तो ऑनलाइन अप्लाई करने की जो लास्ट डेट है वो है 15 फरवरी 2023 और जो ऑफलाइन हार्ड कॉपी सेंड करने की लास्ट डेट है वो है 2 मार्च 2023। इसके लिए जो ज़रूरी qualification होनी चाहिए वो भी मैं आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन से बताऊंगी। तो चलिए बढ़ते हैं इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन की तरफ। तो दोस्तों, ये हमारा प्लेटफॉर्म है और जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो आप हमारे प्लेटफॉर्म पे विजिट करके इस तरह से डाउनलोड करके देख सकते हैं। तो आप इसको देख सकते हैं, जो ओवरऑल वैकेंसी जारी की गई है उसकी डिटेल जानकारी यहाँ पे गिवन है, तो आप इसको ज़रूर चेक करें। साथ ही ये फॉर्म भी यहाँ पे गिवन है, उसी के साथ जो ESSENTIAL QUALIFICATION है उसकी भी जानकारी मैं आपको दूंगी, तो आप इसको चेक कर सकते हैं। तो इस तरह से यहाँ पे पोस्ट के हिसाब से एजुकेशनल qualification गिवन है। रेडियो मैकेनिक के लिए मैट्रिकुलेशन होनी चाहिए रिकॉग्नाइज बोर्ड और इक्विवेलेंट से, और रेडियो मैकेनिक सर्टिफिकेट होना चाहिए इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट का, साथ ही 2 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए as radio mechanic government, public और प्राइवेट सेक्टर एंटरप्राइजेस में। ऑपरेटर कम्युनिकेशन के लिए मैट्रिकुलेशन होनी चाहिए रिकॉग्नाइज बोर्ड और इक्विवेलेंट में, साथ ही वायरलेस ऑपरेटर और रेडियो मैकेनिक सर्टिफिकेट होना चाहिए इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट और इक्विवेलेंट से। आप इसको चेक कर सकते हैं, यहाँ पे पोस्ट के हिसाब से सभी की एजुकेशनल qualification गिवन है, तो आप इसको ज़रूर चेक करें। आपको इस नोटिफिकेशन में एजुकेशनल qualification से रिलेटेड सारी जानकारी मिल जाएगी। ड्राइवर मैकेनिकल ट्रांसपोर्ट पोस्ट के लिए मैट्रिकुलेशन होनी चाहिए रिकॉग्नाइज बोर्ड और इक्विवेलेंट से, और heavy motor vehicle driving licence होना चाहिए। तो एजुकेशनल qualification के लिए आप इस नोटिस को गो थ्रू कर सकते हैं, आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। इस तरह से नोटिस है जो उनके द्वारा जारी किया गया है, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है ये। साथ ही अप्लाई कैसे करना है वो भी गिवन। एप्लीकेशन जो है वो हिंदी या इंग्लिश में आपको फिल करनी होगी। एप्लीकेशन फीस है जनरल कैंडिडेट्स और ई डब्ल्यू एस और एक्स सर्विसमैन के लिए 50 रुपये, अदर बैकवर्ड क्लास कैंडिडेट्स के लिए 50 रुपये, बाकी शेड्यूल का शेड्यूल ट्राइब और personal with person with benchmark disabilities के लिए कोई भी फीस नहीं है। एप्लीकेशन फ़ीस नॉन रिफंडेबल है। तो अप्लाई करने के लिए आप जैसा कि देख सकते हैं, आपको यू आर एल पे जाना होगा, ऑनलाइन पोर्टल पे जाके आप अप्लाई कर सकते हैं और ऑनलाइन ही आपको फ़ीस भी पे करनी है। ऑनलाइन SBI.SBI क्लिक लिंक पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से विजिट करके आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। 2 डेट है यहाँ पे, आप इसको ज़रूर चेक करें।
इस तरह से नोटिफिकेशन है जो इनके द्वारा जारी किया गया है। अप्लाई करने से पहले आप इस नोटिस को एक बार ज़रूर गो थ्रू करें ताकि आपकी डिटेल इन्फॉर्मेशन होगी और आपके लिए अप्लाई करना भी बहुत ही ईजी होगा, तो आप इजीली इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पे पोस्ट वाइज एज और रिलैक्सेशन और पोस्ट के हिसाब से जो एज लिमिट है वो भी यहाँ गिवन है, तो आप पोस्ट के हिसाब से ये एज लिमिट चेक कर सकते हैं। इस तरह से नोटिस है जो उनके द्वारा जारी किया गया है। आप इस नोटिस को एक बार ज़रूर गो थ्रू करें, आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। और अप्लाई कैसे करना है उसकी भी डिटेल इन्फॉर्मेशन गिवन है। अगर कोई भी कैंडिडेट एक एप्लीकेशन से ज़्यादा भेजता है सेम पोस्ट के लिए तो उसका कैंडिडेचर कैंसिल कर दिया जाएगा। ये डिटेल नोटिफिकेशन है, एप्लीकेशन की डेट भी गिवन है यहाँ पे, तो आप इसको चेक कर सकते हैं। इस तरह से नोटिस इनके द्वारा जारी किया गया है। इससे रिलेटेड अपडेट से बने रहने के लिए आप इस इवेंट को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। और अगर आप कोई भी इंफॉर्मेशन शेयर करना चाहते हो तो हमारे प्लेटफॉर्म पे विजिट करके डिस्कस बटन पे क्लिक करके हमारे प्लेटफॉर्म community.exampathfinder.com पे विजिट कर सकते हैं। और अगर आप कोई भी इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहते हैं तो इस तरह से राइट रिप्लाई सेक्शन पे आके रिप्लाई करके इन्फॉर्मेशन शेयर कर सकते हैं और डिस्कशन स्टार्ट कर सकते हैं फेलो कैंडिडेट्स के साथ। और इसी के साथ जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो आपको ऑनलाइन पे करनी होगी, तो आप उसका ध्यान ज़रूर रखें। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। मैं आशा करती हूँ कि आपको अधिक से अधिक इन्फॉर्मेशन मिल पाई होगी। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक एंड शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। मिलते हैं अगली वीडियो में।